ओम गंग गणपतये नमो नमः। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम सकट चौथ की कथा को सुनेंगे। एक बूढ़ी माई और उसके बेटे की कथा सुनेंगे। कथा सुनते समय हाथ में कुछ तिली ले लें, क्योंकि इसे तिलकुट चौथ भी कहते हैं। सकट चौथ के दिन तिल का बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है, तो हाथ में तिल लेकर के कथा सुने। कथा सुनते समय आप हुंकारे अवश्य भरें, इससे आपको कथा सुनने का पूरा पुण्य प्राप्त होगा। साथ ही साथ में इसमें मैं पूजा विधि करके दिखाने वाली हूँ, तो आप कथा सुनते समय पूजा विधि देखने का भी पुण्य प्राप्त कर सकते हैं कि सकट चौथ की पूजा कैसे की जाती है। कथा इस प्रकार से है, तो बोलिए गणेश भगवान की जय। एक बुढ़िया माई के ग्वालिया बछालिया नाम का बेटा था। बुढ़िया माई अपने बेटे के लिए बारह महीने की चारों चौथ करती थी। बेटा लकड़ी लेकर के आता था और दोनों माँ बेटे उनको बेच करके गुजारा करते थे। बड़ी मुश्किल से गुजारा हुआ करता था। बुढ़िया माई रोजाना लकड़ी में से दो लकड़ी रख लेती थी और चौथ के दिन बेटे से छिपा करके बेच करके सामान लाती थी और पांच पुए बनाती थी। एक पुआ गणेश जी महाराज को, एक चौथ माता को चढ़ाती, एक ब्राह्मण को और एक बेटे को, को खिलाती और एक पुआ खुद खा जाती थी। एक एक चौथ के दिन बेटा अपनी पड़ोसन के घर गया। वह पुआ बना रही थी। जब उसने पूछा कि आज क्या है जो पुए बना रही हो, तो वह बोली, मैं तो आज ही बना रही हूँ, पर तेरी माँ तो चारों चौथ को पुए बनाती है। उसने जाकर माँ से पूछा, माँ तू रोज पुए बनाती है, मैं इतनी मेहनत से कमाता हूँ। बुढ़िया माई बोली, मैं तो चौथ माता का व्रत करती हूँ। वह बोला कि तू मुझे रख ले या या तो तू चौथ माता को ही रख ले। बुढ़िया माई बोली, मैं तो तेरे लिए ही चौथ का व्रत करती हूँ, इसलिए मैं तुझे छोड़ सकती हूँ, पर चौथ माता को नहीं छोड़ सकती। बेटा घर से जाने लगा तो बुढ़िया माई बोली, तू जा रहा है तो मेरे हाथ से ये आखा लेता जा, जहाँ संकट आए वहाँ ही पूर देना। बेटे ने सोचा बात छोटी है, पर ले चलने में क्या बुराई है। वह चलने लगा और थोड़ी दूर पहुंचा ही था कि उसने देखा कि कि नदी बह रही है। वह कहीं से भी रास्ता नहीं मिल पा रहा था, तो आखा पूर कर बोला कि हे चौथ माता, अगर तू सच्ची है, मेरी माई मेरे लिए तेरे व्रत करती है तो रास्ता हो जाए। ऐसा कहते ही झट से रास्ता मिल गया। आगे गया तो घनघोर अंधेरा उजाड़ फैला हुआ था। उसने मन में सोचा कि मुझे शेर भंगेरे खा जाएंगे, इसलिए वह आखा पूर कर बोला, हे चौथ माता, मुझे रास्ता मिल जाए। और तब जल्दी से रास्ता मिल गया। वह आगे चलने लगा। जाते जाते एक राजा की नगरी में पहुंचा। वहां का राजा रोजाना एक आदमी की बलि देता था। वह एक बुढ़िया माई के पास गया। बुढ़िया माई रोती जा रही थी और पुए बना रही थी। लड़के ने बुढ़िया माई से पूछा कि माई क्यों रो रही हो? तो बुढ़िया माई ने जवाब दिया, मेरे एक ही बेटा है जिसकी कल राजा बलि देने वाले हैं, मैं उसी के लिए पुए बना रही हूँ। वह बोला, बुढ़िया माई, अपने बेटे की जगह मुझे पुए खिला दे, मैं उसकी जगह बलि चढ़ चढ़ने चला जाऊंगा। बुढ़िया माई ने कहा कि मैं दूसरे के पुत्र को कैसे भेज सकती हूँ, लेकिन वह नहीं माना तो बुढ़िया माई ने उसको पुए खिला दिए। अगले दिन जब राजा का संदेश आया तो बुढ़िया माई ने सोचा कि मैं कैसे दूसरे के बेटे की बलि चढ़ने के लिए भेज दूँ, भेज सकती हूँ, मैं ऐसा नहीं कर सकती। लेकिन बाहर की आवाज़ सुनकर वह जाग गया और राजा के आदमियों के साथ चला गया। वहाँ मटके पकाने का आवा बना हुआ था। एक मनुष्य का भोग लेने के बाद ही उसमें आवा पकता था। उन सबने मिलकर के उसको आवा में चुन दिया। वह आका पूर कर आवा में बैठ गया। एक दिन में ही आवा पक गया। मिट्टी के घड़े सोने चांदी के बन गए। वहाँ एक जमादारिन झाड़ू लगा रही थी। तब झाड़ू से कंकड़ उछलकर उन बर्तनों से जा टकराया। तब जमादारनी ने राजा को जाकर बताया कि आवा पक गया है। तब राजा ने सोचा कि आवा तो आठ दिन में पकता है, आज एक ही दिन में कैसे पक गया। जब जाकर देखा तो वहाँ पर तो मिट्टी के मटके की जगह हीरे मोती और सोने चांदी के कलश हो गए। अंदर से आवाज़ आई कि धीरे से उतारो, अंदर आदमी है। आवाज़ को सुनकर राजा के आदमी डर गए कि अंदर कौन सा भूत प्रेत आ गया है। फिर वह बोला कि डरो मत, मैं तो सिर्फ एक आदमी हूँ जिसको तुमने अंदर चुना था। देखा तो अंदर हरे हरे ज्वारे उग रहे थे। राजा ने पूछा कि तू अंदर जीवित कैसे बच गया? तब उसने बताया कि मेरी माँ चौथ का व्रत करती है। जब मैं घर से निकला था तो मेरी माँ ने मुझे आंखें दिए थे, मैं उन्हीं को पूर करके बैठ गया और चौथ माता के के कारण मैं बच गया। तब राजा ने कहा कि मैं तेरे को एक घोड़े पर बैठाकर सांकल बांध देता हूँ, यदि वह सांकल खुलकर मेरे बंध जाएगी तो मैं चौथ माता को सच्ची मान लूँगा। तब वह आके पूर कर बैठ गया और चौथ माता से कहने लगा कि हे चौथ माता, अब तुम ही मेरी लाज बचाना। तब सांकल खुलकर राजा के बंध गई। राजा ने अपनी बेटी की शादी उस लड़के से कर दी और बहुत सारा धन दौलत देकर के विदा किया। पड़ोसन बोली कि माई तेरे बेटे बहू आए हैं। जब छत पर चढ़कर देखा तो सच में बेटे बहू आ रहे थे। हे चौथ माता, जैसे आपने बुढ़िया और उसके बेटे पर कृपा बनाई वैसी सब पर बनाना। इस प्रकार से सकट चौथ की कथा कहने के बाद में जो हाथ में हमने तिल लिए हैं उन्हें हम जल के लोटे में डाल देंगे, कुछ गणेश जी पर अर्पित कर देंगे। और इस प्रकार से कहानी को कहने वाले को, कहानी सुनने वाले को और हुंकारा भरने वाले सभी के पर कृपा बनाए रखियो। बोलिए श्री गणेश भगवान की जय। इसी के साथ में एक बिंदायक जी की कथा भी सुनी जाती है। बिंदायक जी की कहानी। एक ब्राह्मण था जो नित्य प्रतिदिन सुबह उठ करके गंगा स्नान के लिए जाता और आकर बिंदायक जी की पूजा करता और बिंदायक जी की कहानी सुनता था। उसकी पत्नी को पूजा करना अच्छा नहीं लगता था और वह गुस्सा हो जाती थी। कहती थी कि सुबह पहले पूजा करने के लिए बैठ जाते हो, मैं झाड़ू निकालती हूँ, घर का काम करती हूँ, तुम्हें कोई और काम नहीं है क्या? ब्राह्मण उसकी बात को सुनता ही नहीं था। एक दिन ब्राह्मणी ब्राह्मण गंगा जी नहाने के लिए चला गया और पीछे से ब्राह्मणी ने बिंदायक जी को कहीं छिपा करके रख दिया।
वापस आकर ब्राह्मण ने कहा कि बिंदायक जी की मूर्ति कहाँ गई? तो ब्राह्मणी बोली, मुझे तो नहीं पता कहाँ गई। ब्राह्मण ने खाना नहीं खाया और पानी भी नहीं पिया। ब्राह्मण ने कहा कि जब तक मैं बिंदायक जी की पूजा नहीं कर लेता तब तक अन्न जल ग्रहण नहीं कर सकता। मैं तो बिंदायक जी की पूजा करने के बाद ही अन्न जल ग्रहण करूँगा। ब्राह्मणी ने ब्राह्मण को बहुत समझाया कि खाना खा लो, लेकिन उसने नहीं खाया। दोनों को लड़ते झगड़ते देख करके बिंदायक जी की मूर्ति हंसने लगी। तब ब्राह्मणी गुस्से में आकर के बोली कि वहाँ रखी है मूर्ति। उसके बाद ब्राह्मण ने बिंदायक जी की पूजा अर्चना की। तब अचानक ही बिंदायक जी की मूर्ति बोल उठी कि कि तूने मेरी बहुत सेवा की है, अब कुछ मांग। ब्राह्मण बोला कि अन्न मांगू, धन मांगू, जितना दुनिया में सुख है वह सब मांगू। तब तब बिंदायक जी ने सारा सुख, धन, अन्न सब ब्राह्मण को दे दिया। ब्राह्मण मूर्ति को मंदिर में रख करके पूजा अर्चना करने लगा। ब्राह्मणी को इतना अन्न धन मिलने से उसकी भी पूजा करने की श्रद्धा जाग उठी और वह भी ब्राह्मण को बोल करके मूर्ति घर में रखवाई और खूब प्रेम से पूजा करने लगी। हे बिंदायक जी महाराज, जैसा ब्राह्मण को सुख दिया वैसा सबको देना। बिंदायक जी की कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुंकारा भरने वाले को सबको देना। तो बोलिए बिंदायक जी महाराज की जय, सकट चौथ मैया की जय। इस प्रकार से कहानियाँ हमारी संपूर्ण होती हैं। सकट चौथ से संबंधित सारी वीडियोस आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगी, तो हमारे चैनल पे प्लीज़ एक बार ज़रूर विजिट करें। सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सकट चौथ के सभी टॉपिक्स पर हमने वीडियोस बना करके अपलोड की हुई है, तो उन वीडियोस को भी आप ज़रूर देखें। वीडियो यदि आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट बॉक्स में श्री गणेशाय नमः अवश्य लिखें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे, ओम गंगणपते नमो नमः।